हेलो दर्शको लाइब टूडे में आपका स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ आशलतिवारी हाली में सरकार ने बहुत बड़ा निड़े लिया है सरकार ने भारत में टिक टॉक पर बैन लगा दिया है अब जानते हैं किस पे लोगों का क्या रियक्शन है सबसे पहले तो आप सभी अबिनदन और मेरा नाम आरियन है मै रालसान विकानेर से हूँ और मुंबई रहता हूं एक आर्टिस हो अपके कोई भी फेसबूक है ट्युटर है वाटसथ है या कोई बी ऐसा मीडिया है मेरा यह मानना है कि आप लोग उसके टाइम सेट कर दें जिसमें कोई छे से बारा कर दें इविडिंग का चार गंटे का दो गंटे का ऐसे अवधी टाइम हो तो सब लोग जो एनी टाइम जो इसमें लगे वो हटके अपना कोई भी एक्जुकेशन है अपना पारिवरी काम है मेरा यह मानना इसमें कोई यूथ का कोई जरूरी नहीं है आप इसमें फाइफ यह से लेके करीबन सिप्तर असी साल तो कोई भी लड़का लड़की बुजर्ग कोई भी इसमें कर रहा है आप टिक टूप को अच्छे से देखेंगे तो इसमें पूरा वर्ड ना कि पूरा पूरा वर्ड इसमें इंक्लूड है और यह बहुत कम समय के अंदर इतना टियार भी उसने मिला टिक टॉक मेरा तो यह मानना है वी फ्रेंक टिक टॉक बंद नहीं होना चाहिए मैं भी कुछ कर रहा हूं टिक टॉक में यह नहीं है लेकिन बहुत कुछ लोग को रहे हैं खा खाकत करेंगे हैं और हमेसा उनका आनदर करेंगे यह नहीं है कि सरकार का कोई वायभात टिक टॉक टॉक मीडिया है ढिक टॉक है लोगों को कुछान होता है उस सर्प जान नहीं पार रहा है इसके लिए सरकार ने थोड़ा सा इसको हटा के एक election के तर फोकेस डाला है और TikTok जहां तक बैन होने की बात है बैन होने का एक कारण और है क्योंकि उसके जो है न कई भद्धे वीडियो भी आते थे जिसके बज़े से आज के जो जनरेशन है वो काफी उसको खराब लगता है मतलब जो ओल्डर एसके थे उनको काफी खराब लगता था और मैं खुद यूज करता था उसको उसमें कही बार मैंने ऐसे वीडियो देके जो फणी वीडियो है इंदम न्यूड वीडियो कई लोग जिसके बज़े से क्वूलते कलिचर होता है न खूटा ंएक आ इंडिया को मोटिवेयट नहीं घरता हुग alma क्यों कि इंडिया जो है ऑगला कंटर ये पूरा पूरी तरीके से इसलिए कहीं न कहीं कि सरकार ने सोचा कि इसको हटा दिया जाए तो उसको फिनिश कर दिया एक चुली यूद के लिए फाइदा था फाइदा बता जैसे लाइक यूटूब है यूटूब में हम क्या करते हैं आज की जनरेशियों में बहुत स्ट्रीक हो गया वो पूरी देख लेकिन टिक टॉक प पाथ है चाहे वह स्टडी हो चाहे हो कि लोगों की जो नजर होती है फिर अलग-अलग भठका हो जाता है लोग क्या सोचे ने चलो ठीक है जो कर रहे हैं हम इसी से कर रहे हैं जो एक्शोल में करना चाहिए वो काम नहीं करते हो लोग दिन वार्टिक टॉक पे वीजी रहते अगर आप लोगों पढ़ता है कि क्रिंच क्या होता है इसको देखके अच्छा नहीं लगता हो कुछ वैसा था अच्छी चीज़ बैं लगा है यूँ क्यों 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 क्रिएटर्स वो बहुत सारी अलग तरह से आ रहे हैं जिसे इंस्ताग्राम यूट्यूब मैं खोद कि का जो जो था अच्छी था कि वालना ओ यूट्यूब मैं शीज़ भूट्यूब मैं लोगों कहना चाहूंगा कि एक रड़ जाओ इप्टोश पूलगा अटिकों बहुत अच्छान पार सथा जाँ हैं लोगों की दिसंस्टाओ नहीं जा कि उल्क्श भाण भाण बनाने क कि मुझे ऐसा लगता है बहुत सारी यूथ का टाइम सिफ टिक टॉक के वीडियो बनाने में वेस्त हो रहा था पीपल फोकस नहीं कर रहे थे कि कहां पर देश जा रहा है कि कैसे खुद का भी ग्रोष कर सकते हैं जहां देखो टिक टॉक के बैठ हैं लोग अगर टैलेंट है तो सही जगाज आके दिखाओ उनको लगता है टिक टॉक टॉक इस बेस्त वेड़ बट अच्छा था वेन शुरू आत हुए टिक टॉक को सबको तिनको चांस नहीं मिलता वहां से वहां पर अपनी प्रतिभा है कि आप अपने कुल्चर से अगेंस जा के चीजे करें तिक टॉक पे क्योंकि बच्चे भी देखते हैं तो उन पे भी कहिना कहीं कुल्चर पे बुरा अफेक्ट हो रहा था अगर लोग पहले से वह दाइरा डारा करें तो तो टिक टॉक यूश कर नहीं है बट जहां पर कि अपनी प्रतिबा चाहे तो वहां सरकार जागए विच इस अगूट तो आपनी प्रतिबा चाहे तो वह प्लेज है वगरा करके भी दिखा सकते हैं उस पे किसी का ध्यान नहीं था लोगों को फाइदा यह हुआ कि एक एजी माध्यम में लेगा जहां पे वह लोग सीथे कि हमारे में प्रतिबा यह तैलेंट है उसका फाइदा यह हुआ कि बहुत सारे लोगों को वहां से अर्णी हो रही थी सीधी बात है दूसरा नाम पे मिल रा था और जिन्होंने तिक टॉक से नाम पे मिला तिक टॉक सेलिबरिटी जो बने वह कही ना कहीं सीधे सीरियल वग अब आपने सबसे जब शुरुआत है तो तीन चार वीडियो बनाए इस तो अविद देखा कि यहां पर बहुत गाली गलोच गंदे इस नहीं वाबा पापा देख लेंगे तो चलो चुक चाप से निकल लो टिक टॉक से आप्टर देखा कि नगी ना वीडियो बनाए ना करतीबा दिखाने के बहुत सारे तरीके होता है तैलेंट दिखाने के लिए यूटूब भी है वो लोग और अच्छा कंटेंट है तो ही वो लोग अप्रूव करके आगे बढाते हैं ऐसे नहीं टिक टॉक ने अगर यह चीज रखी होती है फिल्टर आइस की वही अच्छा क अगर जुड़ा कंटेंट है अगर जुड़ा कंटेंट है वो लोग वहां पर कुछ बैंड लगाते है ऐसी कुछ चीजे होती है यह यूथ खुद इतना अपने आपको फेमस करने में पागल नहीं हो जाता कि कुछ भी कर रहे हैं फेमस होने के लिए इस्टेड ओफ